और चुगलखोर नूं जेकर रोकिए ना, गल कहंदियां कहंदियां, और जे सतगुरां दा जयकारा बोलिए ना, बेड़ा बहंदियां बहंदियां। तो बड़े प्यार से, समर्पण भाव से अपनी जिंदगी की बैटरी को चार्ज करते हुए अपने हाथों की रेखाएं हमारे मालिक को दिखाइए। ये वो दर है जहां आने से तकदीरें बदलती हैं। तो समर्पण भाव से दोनों हाथों को उठा के कि जिन्हां दे हाथ होणगे थल्ले उन्हां दे कुछ नहीं पैना, और जिन्हां दे हाथ होणगे विचकार ना ओ आर ते ना ओ, और जिन्हां दे हाथ होणगे उत्ते उन्हां दे भाग जागणगे। बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की, बोलो श्री आनंदपुर वासी भगवान की, बोलिए श्री नंगली निवासी भगवान की, बोलिए दयालु श्री परमहंस दयाल जी महाराज की। मंगलाचरण कोटि दंडवत प्रणाम। और करुणा वात्सल्य की देवी आदरणीय भाई जी, परम सम्माननीय हमारी साधु मंडली, कितने दूर दूर से ये श्री गुरु महाराज जी का जन्मदिन मनाने और आपकी झोली में खुशियां डालने। ये साधु ऐसे नहीं घूमते, आपको लगता होगा सेवा लेने आते हैं आपसे। ये जो श्री गुरु महाराज जी से अपनी झोलियों को खुशियों से, उनके आशीर्वाद से भर के श्री अनंतपुर से चलते हैं और जिस जिस घर जाते हैं वहां पे उन खुशियों को, उन श्री गुरु महाराज जी की दातों को बिखेर देते हैं। इन महापुरुषों को आम मानव दिखते तो हमारे जैसे हैं, पर ऐसा मान ना लेना, ये मेरे श्री गुरु महाराज जी का साक्षात चलता फिरता रूप है। आप करवाते हो ना लाइफ इंश्योरेंस, किससे करवाते हो? एजेंट से करवाते हो, एजेंट से। किसने लाइफ इंश्योरेंस की कंपनी को देखा है या उसके मालिक को देखा है? पर क्लेम कौन देता है? कंपनी। तो ये महापुरुष जो अपने मुख से फरमा देते हैं, मेरे श्री गुरु महाराज जी उसको वरदान साबित कर देते हैं। अब सच सच बताना, आपने इतना सत्संग सुना, समझ में क्या आया, इसका सार क्या है? अगर दो लाइनों में इसका सार बताना पड़े तो क्या है कि श्री Guru Mahima कहती है, सतगुरु के चरणार से जोड़ सूरत की डोर, पल पल ध्यान लगाइए जैसे चंद चकोर, पल पल ध्यान लगाइए जैसे चंद्र चकोर। महापुरुष बोलते कि एक भी श्वास व्यर्था ना चला जाए, एक भी श्वास व्यर्था ना चला जाए। पूरे साल मुझे इंतजार होता है कि सोनू दे घर सत्संग होएगा, श्री गुरु महाराज जी दा जन्मदिन मनावांगे। अब ये घड़ियां हाथ से बीतती जा रही हैं ना, तो मेरा मन भरता जा रहा है, क्योंकि अभी जो नजारा है, अभी ये श्री आनंदपुर धाम बना हुआ है कि जिथे जाए बैठे मेरा सतगुरु सोथान सुहावा राम राजे, कि जहां पे ये विराजमान हो जाएं, ये आनंदपुर के अधीन नहीं है, श्री आनंदपुर इनके अधीन है। तो सोनू के लिए क्या कहूं, एक तरफ सोनू बैठा है और दूसरी तरफ मुस्कान बैठी है। कि अगर सोनू के लिए कहूं, बात तो बहुत बड़ी है, पर इस बात को सुन के अभिमान में नहीं आना। श्री गुरु महाराज जी की कृपा की याचना पल पल क्षण क्षण हम दासों का एक ही अधिकार है, सतगुरु के चरणों में विनती करना कि धन्य मात पितु धन्य है और धन्य सुहृद अनुरक्त और धन्य ग्राम वह जानिए जहां जन्मे गुरु भक्त। अपने बच्चों के जन्मदिन मनाती तो सारी दुनिया मैंने देखी है, बच्चों के छोड़ अब कुत्तों के भी मनाते हैं, पर अपने श्री गुरु महाराज जी के जन्मदिन की इतनी चाहत होना। सोनू के पैर में कुछ दिन पहले मोच आ गई, बाथरूम में बहुत बुरी तरह से गिर गया, पर मन में उत्साह था कि श्री आनंदपुर जाना जरूर है, श्री गुरु महाराज जी का दर्शन पाना जरूर है और भगवान का जन्मदिन मनाना जरूर है। वो लंगड़े पैर से ही चली जा रहा है, हमारे साथ दिन रात सत्संगों में जा रहा है, नाच भी रहा है, गा भी रहा है, हैं? और ये क्या है? ये मेरे श्री गुरु महाराज जी का प्रेम है जो पंचम पातशाही गुरु महाराज जी ने इस दास को बख्शा कि मैं नहीं नचदा सोहणिया तेरा इश्क नचाई। श्री गुरु महाराज जी का प्रेम अद्भुत प्रेम।
संसार में रिश्तेदार तो सुअर के भी होते हैं और कुत्ते के भी होते हैं, कितने कितने बच्चे होते हैं और कितने कितने बहन भाई होते हैं, पर सदगुरु तो किसी भाग्यशाली आत्मा के, सौभाग्यशाली आत्मा के होते हैं। सदगुरु पाने का सौभाग्य किसी भाग्यशाली, परम सौभाग्यशाली जीव को मिलता है। दूसरी तरफ हमारी बच्ची मुस्कान बैठी है, इसी दो हज़ार तेईस में इसके मम्मी और पापा दोनों अपनी संसारिक यात्रा को पूरा करके श्री गुरु महाराज जी के धाम को चले गए। पर हमारी मुस्कान के चेहरे पे एक शिकन तक नहीं है। श्री गुरु महाराज जी देखो कैसी कृपा से अपने बच्चों को नवाजते हैं, कैसा जीवन साथी हमारे सोनू को दिया है कि हाँ में हाँ, ना में ना, कि जन्मदिन मनाना है तो मनाना है। अगर कोई और होती तो मैं कहता हूं भी इतना बड़ा दिल तो किसी के पास में नहीं है कि जिसके माता पिता इस संसार से चले जाएं और वो श्री गुरु महाराज जी के जन्मदिन की खुशियों में नाच रही है। जो अपने दुख को, अपने सुख को मेरे श्री गुरु महाराज जी पे कुर्बान कर देता है तो सदगुरु उसकी झोलियों को खुशियों से भर देते हैं। संसारिक धन तो गुरु महाराज जी ने इसको इनफ दिया है कि जिससे इसका गुजारा चल सकता है। मैं मालिक के दो जहां से प्रार्थना करूंगा कि इन बच्चों को अपने भक्ति धन से, अपने नाम धन से निहाल करना कि श्री गुरु महाराज जी ये जो प्रेम है ना, एक मिसाल बन जाए कि किसी ने आपसे प्रेम किया था और उसकी मिसाल बन गई। कि मीरा ने गिरधर से प्रेम किया तो उसकी मिसाल बन गई, नामदेव ने विट्ठल से प्रेम किया तो उसकी मिसाल बन गई। तो इस संसार में ये प्रेम ऐसे ही ना चला जाए, ये मिसाल बन जाए कि भक्तों में कोई गुरुमुख हुए। अभी सतीश भगत जी की माता जी श्री गुरु महाराज जी के चरणों में गए हैं और जो श्रीमती शीला कक्कड़ जी, याद आती है ऐसे ऐसे गुरुमुखों की कि जिन्होंने मेरे श्री गुरु महाराज जी के चरणों में तोड़ निभाई, कि उस गुरुमुख दी सफल कमाई है जिस गुरा नाल तोड़ निभाई। कि तोड़ इनके चरणों में आना तो बहुत आसान है, बहुत आते हैं और बहुत चले जाते हैं, पता ही नहीं लगता। जीव छोटे छोटे पैरों से चल के जगन्नाथ से मिलता है और ये छोटे छोटे पैरों से चल के ही कब जगत में खो जाता है पता नहीं चलता। इसलिए बहुत ज्यादा चेकिंग की जरूरत है। बहुत अपना दूसरों का ध्यान तो हम बहुत रख रहे हैं, कोई कहाँ जा रहा है, कहाँ आ रहा है, क्या कर रहा है, क्या खा रहा है, किसके घर में क्या हो रहा है। फायदा इसमें है कि अपना ध्यान रखें कि कहीं हमारा मन संसार में तो नहीं उलझ रहा।
तो दोनों बच्चों के भाग्य की जितनी प्रशंसा की जाए, धन्य है ऐसी माँ जिसने ऐसे बच्चों को जन्म दिया कि जिनके दिल में श्री गुरु महाराज जी के जन्मदिन की चाहत कि सारा साल अगर बात भी करनी है तो mahatmaji एवें करना है गुरु महाराज जी का जन्मदिन, और mahatmaji एवें करना है गुरु महाराज जी का जन्मदिन। तो ये सौभाग्यशाली जीव हैं जिनके दिल में अपने सतगुरु के लिए प्रेम का सागर हिलोरे लेता है, प्रेम का सागर हिलोरे लेता है। तो बहुत भाग्यशाली वो जीव हैं जिनको ये श्री गुरु महाराज जी का परम पावन दरबार मिला है। ये दरबार करोड़ों जन्मों के पुण्य जागृत होते हैं तो मिलता है, क्योंकि मैंने तो अपने जीवन में ऐसा दरबार ना देखा और ना सुना। और बाई जी ने तो सारा सारी वर्णन कर दिया है कि ये वो दर है जहां आने से तकदीरें बदलती हैं। एक बच्ची ने मुझे फोन किया और अपने घर पे बुलाया। उसके घर पे जाना हुआ और उसने मुझसे पूछा कि मैंने कनाडा जाना है, बार बार मेरा वीजा रिजेक्ट हो जाता है, मैं क्या करूं? तो देखो जी, ज्यादा अकल तो मुझे भी नहीं है। मैंने भी उसको बोला कि श्री आरती पूजा का नियम बना लो और चालीस दिन नित्य नियम से एक समय पे मेरे श्री गुरु महाराज जी की परम पावन आरती करो, और श्री गुरु महाराज जी को अगर हित लगेगा तेरा तो तुझे कनाडा पहुंचा देंगे। चौदहवें दिन उसका व्हाट्सएप पे मुझे कॉल आता है, mahatmaji मैं कनाडा पहुंच गई हूं, अब बाकी के जो दिन है वो श्री आरती पूजा कैसे करनी है, कैसे उस नियम को पूरा करना है। चौदह दिन श्री गुरु महाराज जी की श्री आरती पूजा में इतनी शक्ति है, बोलो जयकारा। और जिस आत्मा ने मेरे पंचम पातशाही गुरु महाराज जी की आज्ञा को मान के पांच नियम कर लिए, तो उसका फिर लोक सुखी परलोक सुखी। कि इनको तो सारा जहान मानता है, पर इनको मानने से बात बनने वाली, और अगर इनकी मान ली तो फिर तो वारे न्यारे हो जाएंगे, क्योंकि जो ये कर सकते हैं वो संसार में कोई देवी देवता कर नहीं सकता। अगर नारायण भी आप पर रीझ जाए तो संसार के भौतिक सुख आपको प्रदान कर सकता है, और अगर मेरे श्री गुरु महाराज जी रीझ गए तो उसी नारायण को पोटली में बांध के आपकी झोली में ये डाल देंगे। ऐसी समर्थ्य है कि कबीर जी बोलते हैं कि गुरु गोविंद दोनों खड़े, किसके लागू पाए।
बलिहारी सदगुरु आपके, जिन गोविंद दियो मिलाए। बलिहारी सदगुरु आपके, जिन गोविंद दियो मिलाए। कि इनके दरबार की चाकरी करने से गोविंद की प्राप्ति। आज तक जिसकी लीलाओं को सुनते हैं, बड़े बड़े कथावाचक पंडाल लगाकर लाखों रुपया लेकर जिस गोविंद का गुणगान आपको सुनाते हैं, मेरे श्री गुरु महाराज जी उस गोविंद से आपकी यारी करवा सकते हैं। और फिर कहते जब इनकी चरण शरण में आते हैं, आते तो कहते परमात्मा को पाने के लिए है, और धीरे धीरे इस परम पावन दरबार की चाकरी करते करते पता चलता है जिसको ढूंढ रहा था वो तो ये खुद है, जिसको ढूंढ रहा था वो तो ये खुद है। अब अपने आप को सौभाग्यशाली कहूं या क्या कहूं समझ नहीं आता कि जिनकी चरण शरण में हम आए, जिनका प्यार पाया और जिनकी प्यार भरी मार भी खाई। हमारे रहबर थोड़ी थोड़ी पिटाई भी लगा देते थे जब मौज में आते थे। तो आज उनका साथ नहीं है, तो जो जीवन में जो ये अकेलापन है या जो जीवन में ये अभाव है उनके बिना, उसको मैं वर्णन शब्दों में नहीं कर सकता कि ये रहबर जन क्या दे सकते हैं। आप इसका अंदाजा भी लगा नहीं सकते, क्योंकि एक रीति से अगर बात करें, पंचम पातशाही गुरु महाराज जी जिनको हम भगवान मानते हैं, वो भी अपने रहबर जन की चरण शरण में आए और आज भगवान बन गए। भगवान कृष्ण की एक जन्माष्टमी होती है और मेरे गुरु महाराज जी की रोज ही जन्माष्टमी होती है, रोज ही सत्संग, कभी सवेरे कभी शाम हम सत्संगों पे जा रहे हैं। भगवान कृष्ण की एक मीरा हुई और मेरे श्री गुरु महाराज जी की इन बाई जी जन की तो गिनती सही में सही सही गिनती किसी के पास नहीं, किसी के पास नहीं है। तो श्री गुरु महाराज जी ने जो ये अनमोल घड़ियां हमें दी, अपने मालिक का किन शब्दों में हम शुक्रिया करें, किन शब्दों में उनकी महिमा को गाएं, मुझे तो समझ नहीं आता। नाच के, गा के, बोल के, लिख के, पढ़ के कैसे उनकी महिमा का गायन किया जाए, क्योंकि उनकी महिमा गाने के लिए शेष और शारदा, शेष के हजार मुख, वो हजार मुख से गुरु की महिमा को नहीं गा सकता। हमारे पास तो एक एक ये चमड़े की जुबान है, तो हम उनकी महिमा को गाने में मुझे नहीं लगता कि सफल हो सकते हैं। पर सेवक क्यों गाता है गुरु की महिमा? कि अपने गुरु की महिमा को गा के, उनकी महिमा को सुन के उसका मन आनंद से भर जाता है। बड़ी खुशी मिलती है। भाई जी हमारे रहबर जन की बात बता रहे थे ना, मेरे रहबर के रहबर दास ने दर्शन नहीं किया, मेरा जन्म उनके बाद हुआ, पर उन महापुरुषों ने श्री गुरु महाराज जी के दरबार की चाकरी इस तरह से की है कि मैं अपने शब्दों में उसको वर्णन नहीं कर सकता। कि एक बार की बात है कि श्री गुरु महाराज जी पाकिस्तान में विराजमान थे। तृतीय पातशाही गुरु महाराज जी, चतुर्थ पातशाही गुरु महाराज जी और हमारे रहबर श्री सार प्रभु। अभी घर घर टूटी का पानी आता, पहले नहीं आता था। तो कुएं पर श्री गुरु महाराज जी के वस्त्रों को लेकर जाते हैं और धो रहे हैं। कौन कौन? तृतीय पातशाही गुरु महाराज जी, चतुर्थ पातशाही और सार प्रभु। तो एक बहुत बुजुर्ग व्यक्ति वहां पर आते हैं और पूछते हैं कि बच्चों, महात्मा जन, आप श्री गुरु महाराज जी के दरबार की इतनी सेवा करते हो तो बदले में श्री गुरु महाराज जी आपको कुछ देते हैं? मतलब कि कोई तनख्वाह वनख्वाह तुम्हें देते हैं या तुम फ्री में ही सारा दिन लगे हुए हो? तो उन महापुरुषों ने बोला, ये देते तो कुछ नहीं है, ये ले लेते हैं जो पास में होता है। कि एदे दर आके दिल रखना संभाल के, पीर इलाही आया नी करे दिलां दा सौदा, सब दे मन नूं भाया नी करे दिलां दा सौदा। इतनी सी वचनों को श्री गुरु महाराज जी के दिखते तो आपको Mahatma Ji हैं, पर ये वाणी टूटी में जो पानी होता है वो टैंकी से आ रहा होता है, टूटी के पास में पानी नहीं है। तो जैसे ये माइक Mahatma Ji की आवाज आप तक पहुंचा रहा है, Mahatma Ji श्री गुरु महाराज जी के वचनों को आप तक पहुंचा रहे हैं। इसमें हमारी कोई वड्याई नहीं है, कोई मान करने वाली बात नहीं है। कल आदरणीय भाई जी कह रहे थे कि किसी काम के थे नहीं और कोई ना छूता छाओ, सतगुरु की कृपा भई तो पूजन लागे पाऊं। तो जो भी वड्याई है मेरे श्री गुरु महाराज जी की है कि इनके चरणों से जुड़कर, और मैं सबसे विनती करूंगा, हमारे हाजिर हजूर श्री छठी पातशाही गुरु महाराज जी सबको गुरु महाराज जी सिमरन पे जोर देते हैं और गुरु महाराज जी देश विदेश में जाके नाम का डंका बजा रहे हैं अपने दर्शनों से।
हम जीवों को कृतार्थ कर रहे हैं, तो हमारा भी फर्ज अपने सदगुरु के प्रति बनता है कि रोज कुछ ना कुछ समय निकाल के अपने लिए जो करते हो वो सिमरन अलग, पर मेरे श्री गुरु महाराज जी के लिए कि श्री गुरु महाराज जी की सेहत मुबारक सदा सदा ऐसे बनी रहे और श्री गुरु महाराज जी युगों युगों तक श्री परमहंस अद्वैत मत के सिंहासन पर विराजमान रहें और हम दास उनके दरबार की चाकरी करते रहें, उनके शुभ दर्शन पाते रहें और अपने आंखों की प्यास को बुझाते रहें। कौन कौन करेगा? हाथ हिला के बताओ, कौन कौन करेगा? अपने लिए तो करना है, पर अलग से बैठ के मेरे श्री गुरु महाराज जी के लिए, क्योंकि उनके एहसान का बदला हम चुका नहीं सकते। हम सोचे हमने जीवन दे दिया, ये हाड़ मांस का लोथड़ा अगर संसार में रहता तो शायद कोई ना पूछता, कोई ना पूछता। पर ये श्री गुरु महाराज जी की कृपा, जिन्होंने अपना रंग चढ़ाया और कीट ना जाने भृंग को गुरु कर ले आप समान। श्री चरणों में विनती करते हैं, पीछे पीछे गाना है। ये अभिलाषा है मेरी, ये अभिलाषा, बख्शो भक्ति का दान,
बख्शो भक्ति का दान।
सेवा सिमरन करते रहे, सेवा सिमरन करते रहे, जब तक तन में प्राण, जब तक तन में प्राण। जब से आपकी शरण मिली, जब से आपकी
शरण मिली,
पाया सुख अपार, पाया सुख अपार। दास की है ये बेनती, दास की है ये बेनती, मेरी निभ जाए श्री चरणा, मेरी निभ जाए श्री चरणा, मेरी निभ जाए श्री चरणा, मेरी निभ जाए
श्री चरणा।
आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो आप सब आए और आपके आने से, संगत के आने से सत्संग में आती है रंगत। तो आज के शुभ दिन की और श्री पंचम पातशाही गुरु महाराज जी के जन्मदिन की श्री परमहंस दयाल जी को
बधाई हो।
बोल दो ना, श्री परमहंस दयाल जी को श्री नंगली निवासी भगवान जी को श्री नंगली निवासी भगवान जी को श्री पंचम पातशाही गुरु महाराज जी को माता ज्ञान देवी को पिता अर्जुन दास जी को
बधाई हो। बधाई हो। बधाई हो। बधाई हो। बधाई हो। बधाई हो।
और श्री हजूर गुरु महाराज जी को धरती को मजा नहीं आ रहा भाई, थोड़ा जोर निकालो।
बधाई हो। बधाई हो।
दो माताएं पूरा मोहल्ला इकट्ठा कर सकती हैं और आपकी तो आवाज ही नहीं निकल रही। धरती को
बधाई हो।
अंबर को सारी सृष्टि को श्री गुरु महाराज जी की साधु मंडली को Mahatma Ji को बोलो जयकारा बोल मेरे श्री गुरु महाराज की।
बधाई हो। बधाई हो। बधाई हो। बधाई हो।